नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रीति और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल APS MEDIA पर। महिलाओं के मन में एक दुविधा रहती है कि मासिक धर्म में गोवर्धन पूजा करें या ना करें, और करें तो कैसे करें। देखिए, साल में एक ही बार गोवर्धन का त्यौहार आता है, हम सब इसका बड़ी बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। इस दिन पूरी परंपरा से पूजन विधि विधान से करना होता है। जब किसी बड़े त्यौहार आते हैं तो महिलाओं को पीरियड आ जाए तो वह सोचती हैं कि हमसे शायद कोई गलती हो गई है, हम पूजन नहीं कर सकते हैं, भगवान हमारी पूजा स्वीकार नहीं करेंगे। सबसे पहले आप ये सोचना बंद कर दीजिए, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है। यह तो एक प्राकृतिक चक्र है, जब भगवान की ही यह देन है, आप पीरियड से ना घबराएं। बता दें कि बस आप इतना करें कि अगर गोवर्धन के दिन आपको मासिक धर्म आ जाए तो आप पूजा विधि से दूर रहें, पूजा से दूर रहें। बाकी सभी गोवर्धन के नियम कानूनों का पालन करें, परंतु पूजा से दूर रहें। पूजा विधि और गोवर्धन घर के किसी आप अन्य सदस्य से बनवा दें और करा दें। अगर आपके घर कोई और सदस्य पूजा करने वाला नहीं है और आप अकेली रहती हैं तो आप मानसिक पूजा कीजिए, आपको मानसिक पूजा का फल भी इतना ही मिलेगा। मासिक धर्म में आप पूजा की किसी सामग्री को न छुएं। आप नए कपड़े वस्त्र पहन सकती हैं, सोलह श्रृंगार कर सकती हैं, इसकी कोई मनाही नहीं है, इसमें कोई दिक्कत या प्रॉब्लम भी नहीं है, तो यह आप कर सकती हैं। बस आपको मासिक धर्म में पूजन, गोवर्धन की पूजा नहीं करनी है। एक बात सबसे ज़रूरी कि अगर आपने गलती से पूजा की किसी सामग्री को छू दिया है तो आप ध्यान रखिएगा उस सामग्री को आपको पूजा में उपयोग नहीं करना है। आप दूसरी सामग्री उपलब्ध कर, कर, करा लीजिएगा। अगर आप उपलब्ध नहीं करा सकती हैं तो आप उसी सामग्री को गंगा जल से शुद्ध कीजिएगा। वैसे तो आप उसको ना ही छुएं या उपयोग करें तो अच्छा रहेगा। और उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए हमारे चैनल APS MEDIA के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।